हेलो बच्चो नमस्कार प्यारे बच्चो कल हम लोगों ने लेंस का टॉपिक पढ़ लिया था जिसमें हम लोगों ने कनवेक्स लेंस के बारे में जानकारी हासिल की थी और उसके हम लोगों ने छे केसिस पढ़े थे कितने केसिस पढ़े थे छे केसिस पढ़े थे ठेके बच और आज हम लोग Concave Lens कौनसा Lens Concave Lens के बारे में जत, जानकारी घट्टी करेंगे जिसका दूसरा नाम बच्च pais आप बहुत अच्छे से जानते हैं इसका नाम होता है Diverzing Lens हिंदी की बात करें अगर तो Concave को अवतल Lens कहा जाता है आपसारी Lens अब सारी लेंज ठीक है बई और इसके बाद वच्छो हमें क्या करना है कंकेव लेंज को अगर हम पढ़ें तो कुछ इस टाइब का होता है कंकेव लेंज आपको पताएं सी ऑप्टिकल सेंटर इसमें कुछ नया नहीं है यही आपका F1 यही आपका 2F1 यह आपका F2 और यह आपका 2F2 कोई भी प्रॉब्लम इसमें सारी जानकारी आपको पहले से हासिल है कौन C है कौन F1 है तब कुछ आपको सेम कनवेक्स लेंज की तरह ही है तो नोट कीजिए इसको अगर करना चाहते हैं नहीं तो फिर मैं रूल करवाता हूं ठीक है रूल नंबर फिस्ट रूल नंबर फिस्ट रूल नंबर फिस्ट ये F1 ये 2F1 ये F2 ये 2F2 पहरे बच्चों ये प्रिंसिपल एक्सिस से रे पैरलल गई और आपको पता है डाइवर्जिंग लेंज से तकरा के उस तरफ निकल जाएगी ये पीछे की तरफ आएगी बच्चों इसका जो फोकस होता हो किस तरफ बनता बच्चों पीछे की तरफ बनता है किदर बनता है पीछे की तरफ ध्यान रखना रूल नंबर दो ठीक है अब की बार क्या हुआ अब की बार जो है रे ऐसे गई फोकस से तो आपको अच्छे से बता है वैट अकरा के सीधी हो जाएगी तो जिस तरफ सीधी होगी उसी के उल्टे तरफ क्या मिल जाएगा फोकस से मिल जाएगा उसी के उल्टे तरफ क्या मिल जाएगा बच्छो फोकस से मिल जाएगा एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट बच्छो गडबड हो गई सॉरी सॉरी फोकस से ऐसे नहीं जाएगा यह तो डबल हो जाएगा ना फिर यह रे आएगी कुछ ऐसे है ठीक है और अब टकरा के यह सीथी हो जाएगी तो अब कहां से जाएगा यह ऐसे फोकस से जाएगा इस तरीके से ठीक है कि अगर कोई रे ऐसे आती है इंसिडेंट करती है और टकरा के सीधी हो जाती है तो इसका मतलब फोकस से जाएगा तो फोकस कामी लाइंगे इसका पीछे ठीक है और रूल नंबर थरी इसमें कुछ भी पढ़ाने लाइक है नहीं ठीक है बहुत अच्छे से जानते हैं आप सब सी से गया और सी से ही पार ठीक है नोट करो फिर इसके दो केस हैं वो केस बढ़ाता हूं नोट कीजी बच्चो झाल चलिए नोट कर लिए होगा अब नहीं है अब इसके केसिस पढ़ते हैं अब क्या पढ़ेंगे इसके केसिस पढ़ेंगे बच्चो इसके दो ही केस हैं जैसे कि मैंने आपको बता रखा है ठीक दो ही केस हैं पहला ठीक है लोजी पहला किस वेन अब्जेक्ट इस प्लेज़ बिट्वीन कहां पर बिट्वीन सी एंड इंफिनिटी जब वस्तु को सी और अनन्त के बीच रखा जाए अनन्त के बीच रखा जाए ठीक है बच्चो तो देखेंगे ध्यान से ये प्यारे बच्चो आपके पास हो गया लेंस ये हो गया सी ये हो गया एफ वन ये हो गया टू एफ वन ये हो गया एफ टू ये हो गया टू एफ टू अब इनके बीच में इंफिनिटी तो कहीं तक भी हो सकता तो कहीं पर भी रख लो लुमान लीजी आपने यहां पर रख लिया, जो रही नहीं है, यहां भी रख सकते हो, यहां भी रख सकते हो, और रे गए ऐसे, आपको पता है, कि यह diverging lens है, तो टकराने के बाद इस तरफ मुड़ जाएगी, लेकिन इसका focus किस तरफ आएगा, इसका focus पीछे की तरफ आएग आएगे, A-B-, आईए इसके image के बारे में बात करते हैं, प्रति बिम्ब के बारे में बात करते हैं, हां जी, पहला, कैसा बनेगा, जल्दी बता दो, हां जी, कैसा बनेगा, देखो, virtual है और real है, तो यहां पर इसका मतलब सीधी सी बात है, पहली बात, कहां बनेगा, between C and F1, यहनी जो image बनेगी बच्चों, वो C और F1 के बीच बनेगी, C और F1 के बीच, दूसरा, कैसा बनेगा, smaller than object, smaller than object, वस्तू से छोटा, और तीसरा, कैसा बनेगा बच्चों, आपको पता ही है, virtual and erect, अभासी और सीधा, अभासी और सीधा, ठीक है, अभासी और सीधा, ठीक है, नोट करो इसे, एक मिनिट के लिए, और लेखिए छिए लेगों, आभासी और सीधा, आपको पता ही है, लेखिए पना अभासी और सीधा, आपकों टीक है, आपकों बनेगा त Let'sे एए, कि बालij स Τ. हाँ जी बच्चों तो सेकेंड केस देखेंगे अब वेन कि ऑब्जेक्ट कि इस प्लेज्ट कि एट इन्फिनिटी ऐसे बना रहों सिंबल ठीक है जब वस्तु को कि अनंत पर रखा जाए तो कोई भी बच्चा नादान नहीं है सारे बच्चे फिगर जान चुके हैं कैसे बनने वाली है एफ वन टू एफ वन एफ टू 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 एफ टू रे कहां से आएगी इन्फिनिटी से आएगी यह आई आई ओहो सॉरी सॉरी बच्चो सॉरी एक काम करते हैं इसको थोड़ा और नीचे से बनाते हैं ना तो टकरा के ऐसे डाकरा के ऐसे टिक्रा sobre है लेकर आपको पता इसका फोकस कहां होता है पीछे होता है तो है का पीछे होता है तो एड़ा तो image के बारे में परति बिंब के बारे में पता करेंगे पहला कहां बनेगा at f1 f1 पर दूसरा कैसा बनेगा point size हिंदी वाले बिंदू आकार और थर्ड virtual and erect virtual and erect अभासी और सीधा अभासी और सीधा जल्दी से नोट कर लीजिए concave lens आपका खतम हो चुका है इसके बाद इसके कुछ points है वो बताने है ठीक है जी चलो बच्चों अब पढ़ेंगे हम lens formula क्या पढ़ेंगे हम lens formula यह नोट कर लिया होगा आपने सभी बच्चों ने और यही दो case थे इसके ठीक है यह chapter end की तरफ बढ़ रहा है और इस chapter को आज खतम कराके आपके यह class यहीं समाप्त उसके बाद इसके numericals ठीक है इसके numericals की seat आपको PDF के form में दी जाएगे और वही कराए जाएगे ठीक है चलिए देखे जरा हाँ जी lens formula इंदी में भी lens sutra क्या होता है 1 upon F 1 upon V minus 1 upon U मुझे बताने की जुरुत नहीं है V कौन है U कौन है F कौन है V कौन है distance between image and lens ठीक है lens और क्या भई चाहे तो लिख देता हूँ चलो V distance between image and lens ठीक है प्रति बिंब और lens के बीच की दूरी U distance between object and lens lens यानि क्या वस्तू और वस्तू और lens के बीच की दूरी और फिर F यह तो पता ही है focus focal length focus दूरी ठीक है अच्छा अब देखें जरा अगला आता है magnification है ना भई आवर धन M बराबर V upon U याद रखना बच्छो mirror वाले में माइनस V upon U था लेकिन lens में V upon U होगा और अगला है H I upon में H O और आपको बताएए जब यह इसके बराबर यह इसके बराबर तो V upon U upon H I upon H O के भी बराबर होगा ठीक है कोई दिक्कत कोई समस्या तो यही फॉर्मले थे फटा फट note कर लो H I बताने जूरत नहीं है height of image H O बताने जूरत नहीं है height of object चलो note करो इसे अब देखिए बच्चो आप देखिए बच्चो अब देखिए अब इसको भी अगर मैं मिला रहा हूँ तो यह भी बच्चो बिलकुल साइड नेगेटिव नीचे आएंगे नेगेटिव यही है अच्छा चलिए तो मैं आपके सामने कुछ points लिख रहा हूँ क्या एफ यू वी एच आई हो भाई यू हमेशा नेगेटिव हमेशा पॉजिटिव मैंने बता रखा है all case में positive नेगेटिव ऐसे रहेगा इसमें कोई change नहीं focus focus कहा है इसका भई आपने 5 की 5 वाई diagram देखे और जब भी आपने focus बनाया तो किस तरह बनाया आगे की तरह बनाया 5 क्या 6 के 6 diagram में सारे के सारे diagram में आपने देखा कि जो हमारी image की यानि जो भी object का focus जो भी image की ray focus सजाती थी आगे वाले से जाती थी तो इसका मतला हमें सा क्या हो गया always positive अब आता है वी और है ठीक है भी और है अगर आप गौर से देखेंगे तो इमे वी जो है वी अगर आप गौर से देखेंगे तो वी जो है आपका ठीक है हर बार हर बार क्या भी पांच बार तो वी आपका इस त इस तरह बना negative. कब when object is placed between C and F1. सही बात है बच्छों? और इस तरह HI. HI एक बार उपर की तरह बना यानि positive, एक बार positive बना और हर बार नीचे की तरह बना यानि हर बार negative बना बस एक बार positive बना कब, जब वस्तू को C और F1 के बीच रखा जाए कोई दिक्कत कोई समस्या नहीं ना अगला अगर हम बात करें किसकी कनकेम मिरर की तो C F2 2F2 F1 2F1 ठीक है जी अब देखो सेम चीज इतर भी ये पॉजिटिव ये पॉजिटिव ये नेगिटिव ये भी नेगिटिव ठीक है इनके लिए बात करते है F, U, V, H, I, HO यही है बच्चो अच्छा अब देखेंगे दो चीजे फिक्स V हमेशा नेगिटिव H, O, हमेशा पॉजिटिव ये तो भाई, बिल्कुल याद कर लो कि भाई, इसमें एक चेंज आए गा ही नहीं हमेशा ऐसी रहेगा अब आता F अगर आप F देखोगे तो हर बार जब भी रे बनाई है हमने F1 की तरफ बनाए तो मतलब F हर बार क्या बना ? नेगिटिव और इमेज भी बना वो कहा बना हर बार ? पीछे बना तो याई इमेज भी है दोनों के दोनों के इसमें नेगिटिव लेकिन HI HI जो बना image वो हर बार किस तरफ बना ? उपर के तरफ मतलब positive तो बच्चो F U और V हमेशा negative होगा concave lens में जबकि H I और H O हमेशा क्या होगा positive होगा किस में concave lens में तो बच्चो ये फटाफट note कर लो उसके बाद फिर ये खतम करते है इसके अदब ये एक topic और है वो भी करते है करते है चलो अच्छो इसे मिटाते हैं फिर आगे बढ़ते हैं नया टॉपिक पावर ओफ लेंस और इसी के साथ आपका आज की क्लास खतम और ये चैप्टर भी खतम फिर इसके नुमेरिकल रह जाएंगे नुमेरिकल कराए जाएंगे आपको फिर क्या है चले बच्छो अब एक आता है पावर ओफ लेंस अब क्या आता है पावर ओफ लेंस लेंस की सकती क्या है बच्चो ये power of lens समझेंगे ज़र ध्यान से प्यारे बच्चो आपको मैं ये बताना चाहूंगा कि power of lens में अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आप सभी को ये बात notice होएगी कि देखो कई बच्चो को आपके classes में चस्में लगे हैं या हो सकता आपको खुद भी लगा हो तो आप जब भी किसी को number बताते हैं अपना तो बताते हैं कि मेरा minus 1.25 है minus 1 है minus 1.75 है minus 0.50 है इस तरीके से number बताते है कुछ बच्चे plus में बताते है मेरा भाई plus में 2 है मेरा भाई plus में 1 है प्लस में 1.5 है प्लस में 0.5 है तो यह नहीं क्या यह प्लस और माइनस क्या चक्कर है भाई यह प्लस और माइनस कहना क्या चाते हैं तो आओ बताते हैं भई दो तरह के लेंस होते हैं हमारे पास इसमें कोई गलत बात नहीं है Convex और Concave Lens अवतल और उतल Lens अब याद रखना हमेशा कि वही Convex Lens जब भी यूज़ करेंगे तो उसका क्या होगा भई उसका number प्लस में दिखाएंगे जब कि Concave जब भी Lens यूज़ करेंगे तो उसका number हमेशा किसमें दिखाएंगे minus में दिखाएंगे किसमें दिखाएंगे minus यानि जब जब आपको کسी की power प्लस में दिखाई जए तो समझ लेना वह Convex Lens यूज़ हुआ है और जब भी किसी की power माईनस में दिखाई दे तो समझ लेना Concave Lens का यूज़ हुआ है ठीक है बच्चो अच्छा अब एक बात और अब यह power होता क्या है तो भई power जो होता है वो one upon में focal focus के बराबर होता है किसके बराबर होता है one upon में focus पी is equal to one upon f लेकिन one upon f तब होगा जब conditions मीटर में चल रही होगी इन मीटर और यही condition यही condition power is equal to hundred upon focus हो जाएगा hundred upon focus हो जाएगा कब यही पी is equal to hundred upon f हो जाएगा कब in centimeter in centimeter ठीक है जी तो जब condition centimeter में चलेगा तो पी is equal to hundred upon f बनेगा और जब condition मीटर में रहेगा तो भई पी is equal to one upon f रहेगा क्या रहेगा one upon f रहेगा क्या किसी भी बच्चे को कोई दिक्कत किसी बच्चे को कोई दिक्कत नहीं ठीक है अब याद रखना वई तो अगर आप से कोई पूछे कि पावर आफ कन्वेक्स लेंस कन्वेक्स लेंस ठीक है उत्तल लेंस की सकती उत्तल लेंस की सकती तो बच्चो कैसी होती है कैसी होती है पॉजिटिव और अगर आप से कोई पूछ लें पावर आफ कन्वेक्स लेंस ठीक है अवतल लेंस की सकती कैसी होती है जल्दी बता दो तो भाई नेगिटिव होती है अब बात आती है हर चीज को मैजर करने की एक ऐसा यूनिट होती है हाँ की ना तो बिलकुल तो पावर की ऐसा यूनिट क्या होती है diopter, symbol होता है D ठीक है, SI मातरक किसका, सक्ती का सक्ती का SI मातरक diopter होता है क्या होता है, diopter होता है जिसका symbol होता है, D क्या होता है, D यानि, अगर convex lens का देखोगे तो answer निकलेगा, plus का D और अगर concave lens में देखोगे तो answer निकलेगा minus का d ठीक है तो यहनि अगर plus का d दिया हुआ है तो convex lens minus का d दिया हुआ है तो concave lens ठीक है बच्चो इसे note करो जल्दी से यह यहीं खतम होता है एक glass और पढ़ा देता हूँ combination of lens फिर खतम का अनि combination of lens और पढ़ लो बच्चो फिर आज की glass यहीं खतम करते है नोट कर लिए तभी ने देखो topic का ना combination of lenses lensों का सयोजन पहला पहला टाइप convex lens plus convex lens ठीक है दो ही टाइप पढ़ने बस हमें ठीक है उत्तल lens plus उत्तल lens तो कह रहा है इसकी power बताओ कितनी होगी इसकी power कितनी होगी तो भई पावर कितनी होगी बई टोटल पावर क्या होगी बई पहले वाले convex lens की power P1 और दूसरे वाले की भी P1 और दोनों को क्या कर देंगे add बात खतम ठीक लेकिन अब ये कैसे दिखेंगे दिखने में कैसे होंगे दिखने में ऐसे होंगे ये प्लस ये टच करेंगे ऐसे एक दूसरे को एक दूसरे को ऐसे क्या करेंगे टच करेंगे तो इसकी power P1 इसकी power P2 दोनों की power प्लस में होती है add कर देंगे answer आगिया अब दूसरा हाँ जी क्या? convex lens प्लस concave lens ठीक है? उत्तल lens प्लस अवतल lens ठीक है? तो कैसे दिखेगा ये? ऐसे ठीक है? प्लस ऐसे अब जब इसको add कर दोगे तो ये add होके ऐसे बन जाएगे ठीक है? तो देखो power इसकी प्लस का P1 और इसकी power माइनस का P2 क्यों? क्योंकि भाई convex का power प्लस में होता है और concave का power माइनस में तो टोटल पावर क्या आएगा? P1 माइनस P2 ठीक है? अब power इसकी भी ज़्यादा हो सकते है इसकी कम इसकी ज़्यादा हो सकते है इसकी कम यानसर प्लस में भी आ सकता अनसर माइनस में भी अच्छा अब कुछ बच्चे के मन में लग रहा होगा कि सर आपने concave प्लस concave का case क्यों नहीं पढ़ा रहे हो? तो मेरे भाई अगर concave और concave दोनों को जोड़ोगे तो क्या होगा? बीच में देखो खाली gap नहीं आ जाएगा बीच में air आ जाएगा तो जब air आ गया तो ये तो अलग-अलग medium बन गए ना और जबकि यहां पर क्या है? इससे ये जुड़ा हुआ है और इससे ये जुड़ा हुआ है ठीक है? और आज की क्लास यहीं खतम होती है नेक्स्ट क्लास में हम लोग इस चैप्टर के numericals करेंगे ठीक है? और मैं ये चाहूँगा कि सभी बच्चे इसके formula और इसके जितने भी concept कराए गए हैं lens की कैसी figure बनेगी mirror की कैसी figure बनेगी कहां पे बनेगी कैसी बनेगी उल्टी बनेगी सीधी बनेगी ठीक है? बड़ी बनेगी छोटी बनेगी ये सारे concept आप लोग अच्छे से revise करना ताकि जब मैं numerical कराऊं तो आप लोगों को समझ मैं क्योंकि अगर आप लोगों ये revise नहीं किया तो बच्चो ये याद रखना आपको एक भी numerical समझ में नहीं आएगा तो किर्पया करके next class के लिए सारे के सारे concept अच्छे से पढ़के ready रखें ताकि मैं numerical जब करवाऊं तो आपको A to Z सारी बाते के लिए ठीक है? तो चलिए आज की class यहीं कतम करते हैं मिलते हैं next class में